हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे और अच्छे से होंगे। एक बार जल्दी से आप सभी लोग जुड़ जाइए क्योंकि आज जो Quiz Challenge Series है उसका पार्ट टू आने जा रहा है। मतलब सेकंड क्लास है हमारी Quiz Challenge Series की, जिसमें हम टैकल करेंगे किससे रिलेटेड सवाल, C G L, C H S L, M T S, C P O, stenographer, इसके अलावा U P S I, U P triple S C और railway, N T P C, C B T one, C B T two, railway group D, इन सभी एग्जाम्स को कहीं ना कहीं टारगेट करने की हमारी कोशिश रहेगी। और इन सभी एग्जाम्स को टारगेट करने के लिए बेस्ट तरीका क्या है कि एक तरफ आप पढ़िए चीज़ों को, जैसे आप जानते हैं दिन में तीन बजे वाली क्लास में मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से दो टॉपिक्स क्लियर करवाए हैं। एक टॉपिक था उसमें से अपना स्पोर्ट्स वाला और एक टॉपिक और था। इसके अलावा एक बजे वाली क्लास में मैंने आपको दो टॉपिक्स क्लियर करवाए हैं। तो ऑलमोस्ट मैं चार टॉपिक्स आपको आज सुबह से क्लियर करवा चुका हूँ। तो अब क्या करें, उन सवालों को हम रिवाइज़ करने की कोशिश करेंगे। ऐसा नहीं है कि वही सेम सवाल आपको मैं रिवाइज़ कराऊंगा, मगर कुछ सवाल ऐसे होंगे जो कहीं ना कहीं उनसे मिलते जुलते होंगे, मगर एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट वो रोल प्ले करेंगे, चाहे आप किसी भी एग्जाम में क्यों ना जाकर बैठें। तो चलिए भाई एक बार जल्दी से सभी आ जाइए, देखते हैं कौन कौन अटेंडेंस लगाने आ गया है फटाफट से। देखते हैं भाई कौन कौन अटेंडेंस लगाने आ गया है आज क्लास में। सेकंड क्लास है आज हमारी इसकी। चलिए जी, पृथ्वीराज चौहान जी, सरिता यादव जी, रजत सक्सेना, राखी वर्मा जी, मोनिका शर्मा जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मनी यादव, सुशील कुमार योगी जी। चलिए क्लास को एक बार जल्दी से आप सभी लोग मिलकर शेयर कर दीजिए। मैं जब तक आपको आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूँ, चीज़ों को आगे ले जाता हूँ ताकि ईजीली आप चीज़ों को समझ पाएँ। कोई दिक्कत नहीं है जी, आप डे वाली क्लास नहीं कर पाए। आप जानते हैं current affairs की क्लास रात को होती है अपनी ग्यारह बजे, और चैनल कौन सा होगा तो चैनल रहेगा science हेवन चैनल। इससे क्लास में ज़रूर जुड़ा कीजिए क्योंकि अभी तो देखिए ज़्यादातर मेरा जो फोकस है अभी इस टाइम रिसेंट सिचुएशन में मेरा फोकस है केवल और केवल आठ महीने के current affairs को कंप्लीट करवाने का, ताकि एग्जाम के लिए आप परफेक्ट बन जाएं, बिल्कुल एकदम तैयार हो जाएं एग्जाम के लिए। इसके अलावा इनअप्रोप्रिएट कंटेंट यदि आपको लगता है, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको एक कंटेंट के बारे में बताना चाहूँगा, जैसे कि आपको लगता है, जैसे कि आप जानते होंगे वैरन हेस्टिंग के बारे में कि वैरन हेस्टिंग कौन था, जल्दी से कमेंट करके बताइए भाई वैरन हेस्टिंग कौन था। मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया कि वैरन हेस्टिंग भारत का पहला वायसराय था, तो वो गलत है भाई। तो आपको यदि लगता है कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है, या फिर मान लीजिए मैं किसी अपशब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ, इनके बारे में मैं किसी अपशब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो उसके लिए भी आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं और रिपोर्ट करके आप कर सकते हैं विन।
जीतने का मौका प्राप्त कर सकते हैं। बस first get, first come first get वाली बात है, जिसने पहले क्लेम किया उसको पहले दिया जाएगा प्राइस। इस तरीके से आपको चीज़ों को लेकर चलना है। इसके अलावा सीईटी प्रिपरेशन बूस्टर बैच के बारे में बता रहा है, वैलिडिटी कितनी रहेगी, एक, एक और दो साल इसकी वैलिडिटी है। इसमें आपको यूज़ करना पड़ेगा मेरा कोड जो कि रहेगा सी एम टेन। इस कोड के माध्यम से आप कोर्स में एनरोलमेंट तो कर लेंगे जिसका प्राइस है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, मगर ये सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये आपको चुकाने नहीं है। इसमें आपको मिलेगा डिस्काउंट, इसमें आपको मिलेगा बेनिफिट, लाभ इसमें आपको मिलेगा दस प्रतिशत का, टेन परसेंट का, अगर आप यूज़ करेंगे मेरा कोड सी एम टेन तो सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे भी नहीं, आपको इससे भी कम प्राइस ही चुकाना पड़ेगा। इसके अलावा ये है बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट इंडिया का, इंडिया का बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट है। कब करवाया जाता है? ये करवाया जाता है एवरी संडे दोपहर बारह बजे। इसमें आपको यूज़ करना पड़ेगा मेरा कोड सी एम टेन। ये बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल मुफ्त है। इसमें बहुत सारे आकर्षक अन्य प्राइजेस आपको दिए जाएंगे जो आपकी एजुकेशन में भी बहुत ज़्यादा मदद करेंगे आपकी, ठीक। इसके अलावा ये है Unacademy का लर्निंग एप्लीकेशन, डाउनलोड करने के लिए जाइए गूगल प्ले स्टोर पर। इसके अलावा ऐप स्टोर से, जिनके पास एंड्रॉयड के अलावा दूसरा भी फ़ोन है, एप्लीकेशन ऐप वाला फ़ोन है, मतलब महंगा वाला फ़ोन है, तो जिसके पास भाई महंगा वाला फ़ोन भी है वो भी अपने एप्पल वाले फ़ोन में भी इंस्टॉल कर सकता है Unacademy का लर्निंग एप्लीकेशन। बहुत स्मूथ एप्लीकेशन है, तो जाकर डाउनलोड कर लेना क्लास के बाद एप्लीकेशन, जिसने अभी तक एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है। इसके अलावा ये है मेरा कोड सी एम टेन। इस कोड का इस्तेमाल आप बहुत सारी जगहों पर कर सकते हो, फ्री कोर्सेज के लिए भी कर सकते हो, इसके अलावा फ्री क्लासेस के लिए कर सकते हो, फ्री कॉम्बैट के लिए कर सकते हो, इसके अलावा डिस्काउंट पाने के लिए भी आप कर सकते हो। और ये डिस्काउंट मैथ्स के चैप्टर वाला डिस्काउंट नहीं है, बस ये याद रखना, ये डिस्काउंट चैप्टर वाला डिस्काउंट नहीं है, ये रियल वाला डिस्काउंट है जो तुम्हें सच में दिया जाएगा। चलिए जी, ऑल सेट, सभी तैयार हैं? एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए और दीजिए पहले सवाल का जवाब। आपकी स्क्रीन पर आ गया है पहला सवाल। यह सिद्धांत एक यह सिद्धांत कि पृथ्वी पर एक बड़े क्षुद्र ग्रह के प्रभाव के बाद डायनासोरों को विलुप्त होने के लिए होने, होने के लिए प्रेरित किया गया था, किसके द्वारा दिया गया सिद्धांत है? cgl 2018 में पूछा गया सवाल है। cgl 2018 में पूछा गया सवाल है, इंग्लिश में भी देख लीजिए। The theory that dinosaurs are driven to extinction by the aftermath of large asteroid impact on the earth was given by. वो कह रहा है कि भाई एक बहुत बड़ा क्षुद्र ग्रह जो है वो टकराया पृथ्वी से और उसके टकराने के बाद भारी नुकसान हुआ, बारिश हुई उल्का पिंडों की, उसके बाद खत्म हो गए डायनासोर, खत्म हो गए। ये सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया, सवाल यहाँ पर यह है। चलिए जवाब दीजिए। सवाल कौन से एग्जाम में पूछा गया? एग्जाम में पूछा गया सवाल cgl 2018 के। चलिए क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए सभी लोग मिलकर। बाकी सभी धुरंधर कहाँ पर हैं आज? हैं भाई, बाकी सभी कहाँ पर हैं आज, कहाँ रह गए? चलिए क्लास को एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए फटाफट से। सवाल आपकी स्क्रीन पर है, William Röntgen, Louis Alvarez, Henry Moseley या फिर विलियम क्रूकेस रहेगा सवाल का जवाब। सवाल का जवाब क्या है, थोड़ा रैपिड फायर है, आप जानते ही हैं, तो जल्दी जल्दी सवालों का जवाब देने की मेरी कोशिश रहेगी, मगर लाइन से ए टू जेड सभी विद्यार्थियों का गलत है बिल्कुल। सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब है लुइस एल्वारेस। लुइस एल्वारेस के द्वारा एक सिद्धांत दिया गया था और इन्हें अवार्ड भी मिला है नोबेल पुरस्कार 1968 में। 1968 में इन्होंने नोबेल पुरस्कार भी जीता है। लुइस एल्वारेज ने नोबेल पुरस्कार जीता था किस क्षेत्र में? भौतिक के क्षेत्र में, फिजिक्स के क्षेत्र में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है। ये पॉइंट भी याद रखना, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। 1968 में क्या मिला था इन्हें? 1968 में मिला था इन्हें नोबेल पुरस्कार। किस क्षेत्र में मिला था? तो फिजिक्स के क्षेत्र में मिला था। इन्होंने एक थ्योरी बताई जिससे इन्होंने मतलब थ्योरी को बताया और बताया कि भाई एक क्षुद्र ग्रह टकराया पृथ्वी से और उसके बाद डायनासोरों का नामो निशान मिट गया इस धरती के ऊपर से। ये पॉइंट याद रखना, cgl 2018 में पूछा गया सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Who invented the atomic battery in 1912? दो, उन्नीस सौ बारह में परमाणु बैटरी का आविष्कार करने का नाम किसके, मतलब किसको दिया जाता है? ये क्रेडिट किसने 1912 में परमाणु बैटरी का आविष्कार किया? ध्यान से पढ़िए, एटॉमिक बैटरी की बात कर रहा है वो, इलेक्ट्रिकल बैटरी की बात नहीं कर रहा। परमाणु बैटरी का आविष्कार किसने किया था? Alessandro Volta, Henry Moseley, Benjamin Franklin या फिर लुइस पास्चर, किसके द्वारा किया गया था? नहीं नहीं यार, एस्ट्रॉइड से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है, मिक्स क्वेश्चन है, बिल्कुल बिल्कुल मिक्स क्वेश्चन है, मिक्स सवाल है। cgl 2018 में पूछे गए सवाल हैं, इसके अलावा chsl 2016, 2017 में पूछे गए सवाल हैं। चलिए यूपी वाले क्वेश्चंस को भी मैं कहीं ना कहीं इसमें मिक्स करके लाया हूं, तो जवाब देने की कोशिश कीजिए फटाफट से। बस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक कर दीजिए। सवाल स्क्रीन पर है, Who invented the atomic battery in 1912? 1912 में एटॉमिक बैटरी को इन्वेंट करने का क्रेडिट किसे दिया जाता है? परमाणु बैटरी बनाने का क्रेडिट किसे दिया जाएगा? गारंटी दे रहा हूँ मैक्सिमम स्टूडेंट इसका जवाब देंगे एलेसेंड्रो वोल्टा, क्योंकि उनको इतना याद है कि वोल्टा की बैटरी आती है इसीलिए। मगर सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब है हेनरी मोस्ले, क्योंकि मैंने बार बार बोला, उसने बोला है परमाणु बैटरी की बात कर रहा है, एटॉमिक बैटरी की बात कर रहा है, ना कि इलेक्ट्रिकल बैटरी की बात कर रहा है। 1912 में इसे इन्वेंट किया गया, किसके द्वारा इन्वेंट किया गया? तो इन्वेंट करने का क्रेडिट दिया जाएगा हेनरी मोस्ले को। ठीक, दो सवाल हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। सवाल है super stats a new platform to analyse the game of cricket. Super stats a new platform to analyse the game of cricket comprised of three metric, which of the following is not one? Super stats cricket के खेल के लिए विश्लेषण करने के लिए एक नया मंच है जिसमें तीन मैट्रिक शामिल हैं। बताइए निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है। सुपर स्टेट्स की बात कर रहा है, वो बोल रहा है भाई जो क्रिकेट है उसको मतलब चेक करने के लिए, एनालाइज करने के लिए, क्रिकेट गेम को एनालाइज करने के लिए इस पैटर्न का इस्तेमाल किया जाएगा। वो बोल रहा है निम्नलिखित में से तीन स्टेट्स में कौन सा स्टेट्स मौजूद नहीं है इसमें। ऑप्शन है score index, luck index, smart stats या फिर फोरकास्टर। क्या रहेगा सवाल का जवाब? चलिए बहुत बढ़िया सवाल है, मैं गारंटी दे रहा हूँ तुमने तुम्हारे जीवन काल में सवाल पहली बार ही सुना होगा। बहुत सारे विद्यार्थी सही जवाब नहीं दे पाएंगे, मैं पूरी उम्मीद करूंगा। चलिए एक बार क्लास को जल्दी से ग्रुप में शेयर कर दीजिए। बाकी सभी कहाँ पर हैं भाई? आज आज कोई नज़र नहीं आ रहे तुम लोग, कहाँ पर हो? पीजीटी वाली आंसर की चेक कर रहे हो क्या? डी ट्रिपल एस बी की सभी ने पीजीटी वाला फॉर्म भर दिया था क्या? चलिए फोरकास्ट ऑप्शन है score index, luck index, smart stats या फिर फोरकास्ट। फोरकास्टर सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा option number A score index. ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। क्लियर? तीन सवालों में से गारंटी दे रहा हूं किसी के भी तीन ठीक नहीं होंगे, जितना मैं श्योर हूं तुम्हें लेकर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल आएगा स्क्रीन पर, फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है। सवाल है, in February 2019 flight lieutenant created history by becoming the first Indian women flight engineer. वो बोल रहे हैं फरवरी 2019 में फ्लाइट लेफ्टिनेंट ने पहली भारतीय महिला फ्लाइट इंजीनियर बनकर इतिहास रच दिया। पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बनकर इतिहास रच दिया। उनका नाम क्या है? मोहन सिंह, हीना जायसवाल, भावना सेठ या फिर अंजलि गुप्ता। निम्नलिखित में से वो कौन सी महिला है जिन्होंने ये इतिहास रच दिया? 2019 का सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या रहेगा सवाल का जवाब? ऑप्शन है मोहन सिंह, हीना जायसवाल, भावना सेठ या फिर अंजलि या फिर अंजलि गुप्ता। सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा हीना जायसवाल ने यह कारनामा करके दिखाया और बन गई बन गई created history by becoming the first Indian women flight engineer. नाम क्या भरना है? नाम भरना है आपको यहाँ पर हीना जायसवाल। सवाल कहाँ पूछा गया? सवाल पूछा गया cgl के एग्जाम में। सवाल कहाँ पूछा गया? सवाल पूछा गया cgl के एग्जाम में। 2018 वाले फॉर्म थे जिसका एग्जाम करवाया गया था 2019 में। तो सवाल पूछा गया cgl के एग्जाम में। सवाल का जवाब हीना जायसवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। हाँ, Safdarjung tomb set in the middle of the garden was built by Nawab Shujauddaula in. वो बोल रहा है सफदरजंग का मकबरा एक बगीचे के बीच में नवाब शुजाउद्दौला द्वारा बनवाया गया था, कहाँ पे? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली या फिर बिहार। क्या रहेगा सवाल का जवाब? चलिए भाई जल्दी जवाब दीजिए फटाफट से। चलिए भाई जल्दी से जवाब दीजिए, क्या रहेगा सवाल का जवाब? Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी।
उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली या फिर बिहार। बहुत बेसिक सा सवाल है, इजी सा सवाल है। क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा दिल्ली। सफदरजंग के बारे में उम्मीद करूंगा आप जानते होंगे, कहीं ना कहीं आपने नाम भी सुना होगा सफदरजंग से संबंधित। तो सफदरजंग टॉम कहाँ पर मौजूद है? सवाल का जवाब रहेगा दिल्ली में मौजूद है। किसके द्वारा बनवाया गया? शुजाउद्दौला के द्वारा इस टॉम को बनवाया गया था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठे नंबर का सवाल है। Activist, activist journalist from Karnataka who has shoot dead in September 2017 was posthumously conferred the गोली मारकर हत्या कर दी गई थी को मरणोपरांत अन्ना को अन्ना पॉलिथ पॉलिट्स को हुआ पुरस्कार से सम्मानित किया गया 2017 में। सवाल ये उनका नाम क्या है? गौरी लंकेश, नवीन गुप्ता, सुदीप दत्ता भूमिक या फिर सैयद मेहदी। क्या रहेगा सवाल का जवाब? जल्दी जवाब दीजिए भाई। कौन थे वो जिनकी हत्या कर दी गई थी और उन्हें इससे सम्मानित किया गया? बफरिंग नहीं हो रही, ठीक चल रही है क्लास, ऐसा नहीं है बफरिंग नहीं हो रही क्लास। बफरिंग हो रही है कि क्लास में? नहीं नहीं, क्लास ठीक चल रही है। बताइए एक बार जल्दी से। बफरिंग नहीं हो रही है, मैंने दोबारा मतलब फ़ोन अपने हाथ में ही ले लिया है, मैं देखता रहूँगा बिल्कुल। चलिए, बफरिंग तो नहीं हो रही है, मैं बिल्कुल फोकस कर रहा हूँ क्लास पर, बफरिंग नहीं हो रही है। बस आप लोग क्लास को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। पाँचवें नंबर का सवाल है, बहुत बेहतरीन सवाल है। 2017, 2017 का सवाल 2019 के एग्जाम में पूछा गया और विद्यार्थी कमेंट करके बोलता है सर पूछा ही नहीं जाएगा, हमें तो लगता ही नहीं एग्जाम में आएगा। भाई साहब एग्जाम में एक बार सवाल पता है क्या पूछा गया था? मैं आपको बताता हूँ। आज 9 बजे मुझे भैया आपको पढ़ाना है। मैंने क्लास का टाइम चेंज कर दिया, polity वाला 9:30 की जगह 9 बजे क्लास है, सभी अपडेट कर लीजिए। 9:30 वाली क्लास तुम्हारी 9 बजे है, polity की इसके जस्ट बाद polity की क्लास है। वहां पर आज पढ़ाऊंगा कि वैरन हेस्टिंग के ऊपर ना महाभियोग चलाया क्यों गया था। ये तो दुनिया जानती है कि वैरन हेस्टिंग के ऊपर महाभियोग चलाया गया लंदन में, मतलब इंग्लैंड में, मगर चलाया क्यों गया उसके बारे में आज तुम्हें पढ़ाऊंगा 9 बजे वाली क्लास में। 1773 तुम्हें रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ाऊंगा, पिट्स एक्ट पढ़ाऊंगा और तुम्हें 1781 में एक अमेंडमेंट एक्ट के बारे में भी मैं पढ़ाऊंगा। इसके अलावा भी बहुत कुछ मुझे तुम्हें पढ़ाना है। चलिए, गौरी लंकेश, बहुत बढ़िया। सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब रहेगा गौरी लंकेश जर्नलिस्ट थे जिनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Swaroop Rawal, an Indian teacher at Lavid primary school in the in the was running for the prestigious global teacher prize in 2019 which honors the world best teacher. वो बोल रहा है 2019 का बेस्ट टीचर पुरस्कार जीतने वाले का नाम क्या है? वो बोल रहा है नाम है स्वरूप रावल। किस स्कूल से बिलोंग करते हैं? मैं लावर्ड प्राइमरी स्कूल में एक भारतीय शिक्षक स्वरूप रावल प्रतिष्ठित वैश्विक शिक्षा पुरस्कार 2019 के लिए दौड़ में थे, जो दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शिक्षा को सम्मानित करता है। बताइए भाई, Honour with the best teacher की बात कर रहा है, क्या रहेगा सवाल का जवाब? जल्दी से जवाब देने की कोशिश कीजिए। बहुत बढ़िया सवाल है। स्क्रीन पर आपकी किस राज्य से बिलोंग करते थे? गुजरात, महाराष्ट्र, केरल या फिर तमिलनाडु? देखते हैं कितने सारे विद्यार्थी सवाल का जवाब सही दे पाएंगे। बहुत उम्दा, बहुत बेहतरीन सवाल है आपकी स्क्रीन पर। 2019 का क्वेश्चन है, 2019 का क्वेश्चन रहेगा। सवाल का जवाब क्या रहेगा? ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, केरल या फिर तमिलनाडु। सवाल का जवाब बेसिक है, बिल्कुल सवाल का जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं, अगला सवाल लगाते हैं स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है Bihula Giddha is a popular folk dance perform during the marriages in Indian state. Bihula Giddha भारतीय राज्य में विवाह के दौरान किया जाने वाला एक लोकप्रिय नृत्य है। बताइए भारत के किस राज्य में ये नृत्य परफॉर्म किया जाता है? बिहुला गिद्धा भारत के किस राज्य में ये डांस परफॉर्म किया जाता है? चलिए जवाब दीजिए फटाफट से। बिहुला गिद्धा भारत के कौन से राज्य में ये डांस परफॉर्म किया जाता है? और बफरिंग बफरिंग नहीं हो रही है। चलिए मैं अब तुम्हारी बफरिंग के चक्कर में ना बिल्कुल फिर ध्यान तुम्हारी तरफ आ जाता है सभी चीज़ों में। क्या रहेगा सवाल का जवाब? बहुत बेसिक सवाल है, बहुत ईजीली इस सवाल का जवाब आप दे देंगे। देखते हैं कितने सारे विद्यार्थी सवाल का जवाब, बहुत बढ़िया। सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब है पंजाब। तो पंजाब में ये वाली डांस फॉर्म परफॉर्म की जाती है बिहुला गिद्धा। बिहुला से कंफ्यूज मत होना, गिद्धा कहीं आप याद रखेंगे तब भी एग्जाम में इजीली ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, Who become the first Indian player to represent India at the Wimbledon Tennis Championship of Independent India? स्वतंत्र भारत की विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन थे? बताइए। Who become the first Indian player to represent India at the Wimbledon Tennis Championship of India of independent India? स्वतंत्र भारत में विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप जो होती है उसमें भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व करने वाले पहले कौन थे? पहले भारतीय जिन्होंने विंबलडन में पार्टिसिपेट किया था। रमेश कृष्णन, विजय अमृतराज, रामनाथन कृष्णन या फिर लिएंडर पेस। इस प्रकार के सवाल एग्जाम में आते हैं, प्लीज बी फोकस्ड। कम से कम इस प्रकार के सवाल एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक, ही वॉज ट्वाइस, ये दो बार सेमीफाइनलिस्ट बने थे 1960 में और 1961 में। ये दो बार सेमीफाइनलिस्ट बने थे 1960 में, 1961 में। सभी का सवाल का जवाब है लिएंडर पेस, जो कि बिल्कुल गलत है। सवाल का जवाब है रामानाथन कृष्णन। सवाल का जवाब है रामानाथन कृष्णन। तो आप समझ सकते हैं इससे कि कितना बेहतरीन और दमदार सवाल है एग्जाम के लिए। सवाल का जवाब है Ramanathan Krishnan. Clear. Next question है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। सवाल है, Who among the following become the first women to win the Abel Prize 2019? ये क्वेश्चन इतनी बार पूछा गया है और इतने सारे एग्जामों में पूछा गया है शायद जिसकी कोई लिमिट ही नहीं है। सवाल है, Abel prize. Abel prize maths के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है, जिसे हम बोलते हैं नोबेल प्राइज ऑफ मैथ्स। आप जानते हैं अच्छे से कि नोबेल प्राइज मैथ्स की कैटेगरी के लिए नहीं दिया जाता। नोबेल प्राइज दिया जाता है छह कैटेगरी में, लिटरेचर, अपना फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, economics, इसके अलावा पीस। तो छह क्षेत्रों में दिया जाता है नोबेल पुरस्कार, मैथ्स के लिए नहीं दिया जाता। मैथ्स के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान कौन सा है? तो एबल प्राइज है मैथ्स के लिए दिया जाने वाला सबसे बड़ा सर्वोच्च सम्मान। 2019 में यह पुरस्कार एक महिला को दिया गया। सवाल यहाँ पर यह है, उन महिला का नाम क्या है? ऑप्शन है Karen Allen Ellenbeck, Maryam Mirzakhani, Sophia Gremion या फिर जूलिया रॉबिन्सन। सवाल का जवाब है कैरन एलन बैक। ठीक, सवाल का जवाब है कैरन एलन बैक। मेरे हिसाब से आपने कई बार पढ़ा होगा सवाल और आप इसके बारे में आज भी जानते होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल स्क्रीन पर। Of which Indian state gamocha a cultural symbol. वो बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जिसका कल्चरल मतलब जो सांस्कृतिक प्रतीक है वो रहेगा गमोचा। और एक चीज और याद रखना, इसके जस्ट बाद मेरी polity की क्लास है, थ्योरी पढ़ाऊंगा भाई साहब उसमें, ठीक, थ्योरी पढ़ाऊंगा उसमें, तो थ्योरी अगर पढ़ना चाहते हैं तो जुड़ जाइए। science है, प्लेइंग विद gk पे मेरी क्लास है, मेरे चैनल प्लेइंग विद gk पर क्लास रहेगी रात को नौ बजे, नौ से दस प्लेइंग विद gk पर क्लास रहेगी। polity पढ़ाऊंगा आज उसमें, और polity में क्या पढ़ाऊंगा? polity में पढ़ाऊंगा रेगुलेटिंग एक्ट 1773, पिट्स एक्ट के बारे में पढ़ाऊंगा 1784 के बारे में, इसके अलावा 1793 के बारे में पढ़ाऊंगा, चार्टर एक्ट के बारे में पढ़ाऊंगा तुम्हें, ठीक है ना, राजलेख अधिनियम चार्टर एक्ट के बारे में पढ़ाऊंगा, और तुम्हें पढ़ाऊंगा कि कब से सिविल सर्विसेज की शुरुआत की गई भारत में और किसे बोला जाएगा सिविल सर्विसेज का जनक और क्यों बोला जाएगा। इन सभी पॉइंट्स को आज क्लियर कर दूंगा। इस सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा असम। इस सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा असम। चलिए आठ बजे, आठ बजे के बाद आज नौ बजे क्लास है, साढ़े नौ बजे नहीं, वो घंटा टाइम थोड़ा कम मिल रहा था ना पढ़ाने के लिए, इसीलिए मैंने क्लास का टाइम नौ बजे कर दिया। इसके जस्ट बाद क्लास है, नौ बजे से क्लास है प्लेइंग विद gk पे, साढ़े नौ से नहीं नौ बजे से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year did independent India win its first Olympic gold medal? Bharat ने पहला गोल्ड मेडल कब जीता था स्वतंत्र होने के बाद? ध्यान से पढ़ना, सवाल क्या है, स्वतंत्रता के बाद भारत ने पहला अपना गोल्ड मेडल ओलंपिक में कब जीता? जीता था हॉकी में, आप जानते हैं। जीता कब था सवाल ये है, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ अड़तालीस या फिर उन्नीस सौ छप्पन में। मैंने आपको पढ़ाया था, ये आप जानते हैं, ये मैंने आपको पढ़ा रखा है भाई। पहला गोल्ड मेडल भारत ने कब जीता? आफ्टर इंडिपेंडेंस की बात कर रहे हैं, आज़ादी के बाद भारत ने अपना पहला गोल्ड मेडल जीता था 1948 में। लगातार सात गोल्ड मेडल जीते थे जितना मुझे याद है भारत ने हॉकी में, और जिसकी शुरुआत 1928 के आसपास हुई थी। क्लियर? सभी का गलत है, सवाल का जवाब है 1948।
1948। मैंने ओलंपिक पढ़ाया है पूरा का पूरा एप्लीकेशन पे gk 121 वाली सीरीज में, तो अगर आपका किसी का भी कोई डाउट है तो जा सकते हैं आप एप्लीकेशन पे, Unacademy पे, और gk 121 121 टॉपिक्स वहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ, 121 टॉपिक्स वहाँ पर मैं पढ़ा रहा हूँ, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं कि ओलंपिक्स के संदर्भ में जो भी पॉइंट रहेंगे, कथन रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर, who among the following is the author of the book a passage of England. निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक किताब लिखी गई जिस किताब का नाम है अ पैसेज टू इंग्लैंड, पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए क्लास को शेयर कर दीजिए जल्दी से और लाइक कर दीजिए भाई। आज क्लास का इवेंट आपको 9 बजे बना हुआ नजर आ रहा होगा, एक बार चेक कर लेना जाके जरूर, ठीक। A passage of England, a passage toward England किसकी किताब है, सवाल ये है। चलिए जल्दी जवाब दीजिए भाई फटाफट से। ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर खुशवंत सिंह, नीराद सी चौधरी, वी एस नैपुल या फिर सलमान रुश्दी। क्या रहेगा इस सवाल का जवाब? बहुत बढ़िया, बहुत सारे विद्यार्थी सवाल का जवाब सही दे रहे हैं। सवाल का जवाब रहेगा निराद सी चौधरी, मतलब option number B, Nirad C Chaudhary के द्वारा लिखी गई एक किताब है, किताब का नाम है author of the book a book a passage to England, ठीक है ना। किस किताब के लेखक हैं? किताब का नाम है अ पैसेज टू इंग्लैंड, मतलब एक रास्ता, एक पैसेज टू इंग्लैंड हो जाएगा सीधा सीधा सवाल का जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल है स्क्रीन पर। सवाल है who among the following was the first Indian origin recipient of prestigious Pulitzer Prize. वो बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन से वो पहले हैं जिन्हें पुलित्जर प्राइज से सम्मानित किया गया था। ऑप्शन है गोविंद, अ, गोविंद बिहारी लाल, गीता आनंद, झुम्पा लहरी या फिर सिद्धार्थ मुखर्जी। निम्नलिखित में से वो कौन से हैं जिन्हें सबसे पहले प्रेस्टीजियस पुरस्कार, प्रेस्टीजियस पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये पुरस्कार दिया जाएगा न्यूज़पेपर, मैगजीन, जर्नलिज्म, लिटरेचर, इन सब क्षेत्रों में दिया जाएगा और म्यूजिकल कॉम्पोजिशन में भी, ठीक, ये पुरस्कार दिया जाएगा। सवाल यहाँ पर यह है पहले भारतीय कौन थे जिन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखते हैं भाई, option number A, option number B, C, D, Jhumpa Lahiri, Geeta Anand, Govind Bihari Lal या फिर सिद्धार्थ मुखर्जी। जल्दी जवाब देने की कोशिश कीजिए और क्लास को भाई साहब शेयर वेयर भी कर दीजिए। मेरी पूरी अपनी तरफ से मेरी पूरी उम्मीद है कि इस बार cgl के एग्जाम में तुम धुएं धुएँ काट दोगे, मतलब मज़ा आ जाएगा एग्जाम में। इसीलिए मैंने मेरी polity की क्लास का टाइम यार 9 बजे कर दिया तुम्हारे लिए कि तुम्हें ज़्यादा टाइम मिले, ज़्यादा कंटेंट मिले। आज मतलब मैक्सिमम 2 से 3 एक्ट्स में पढ़ा दूँगा तुम्हें। वैसे मैंने 3 सोची है, 3 पढ़ा दूँ, मगर थोड़ा ज़्यादा पढ़ाना है, मतलब बहुत कुछ पढ़ाना है यार, ठीक है। सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब है option number A, Govind Bihari Lal को सबसे पहले सम्मानित किया गया था। किस पुरस्कार से? पुलित्जर प्राइज से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। सवाल है how many members are the present in Sri Lankan parliament. जो श्रीलंका की पार्लियामेंट है उसमें नंबर ऑफ मेंबर्स की संख्या कितनी है? 2018, 2018 cgl के एग्जाम में पूछा गया सवाल है, जिस एग्जाम में 2018 का जो पेपर 19 में करवाया गया था उसमें पूछा गया सवाल है, ध्यान रखिएगा। इसमें पूछा गया श्रीलंका की जो संसद है उसमें मैक्सिमम नंबर्स ऑफ मेंबर की संख्या कितनी है। चलिए मेरे लिए gk हार्ड है, कोई दिक्कत नहीं है जी, स्मूथ हो जाएगी धीरे धीरे, थोड़ा सा टाइम लगेगा मगर चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। क्या रहेगा सवाल का जवाब? 225, 232, 215 या 210? कितने सारे विद्यार्थी इस सवाल का जवाब सही दे पाएंगे? सीमा दुबे जी 225, बहुत बढ़िया। और कोई? एनीवन एल्स? और कोई इस सवाल का जवाब सही दे पाएगा या नहीं? चलिए सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब है मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स उसमें कितने रहेंगे? मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स उसमें रहेंगे 225, 225। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्रीलंका की संसद में कितने मैक्सिमम मेंबर हो सकते हैं? 225। ध्यान रखना, दुनिया में सबसे ज़्यादा मेंबर्स मतलब पार्लियामेंट में किस कंट्री में है? वो कंट्री रहेगी चाइना। कितने मेंबर हैं चाइना में, कोई बता पाएगा कमेंट करके बताइए जल्दी से। चाइना में कितने मेंबर्स रहेंगे? दुनिया में सबसे ज़्यादा मेंबर्स रहेंगे किस कंट्री में? चाइना में रहेंगे दुनिया में सबसे ज़्यादा मेंबर। अगर बात करें श्रीलंका वाले तो 225 हो जाएगा सवाल का जवाब, 225 हो जाएगा सवाल का जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, हु ऑथर्ड हाँ century is not enough in 2018। एक किताब लिखी गई थी a century is not enough, मतलब एक शतक काफ़ी नहीं है। ये किताब किसके द्वारा लिखी गई? एम एस धोनी, सौरभ गांगुली, विराट कोहली या फिर सचिन तेंदुलकर। एक किताब मैंने आज आपको दिन में पढ़ाई थी जिस किताब का नाम था सनी डेज, जिस किताब का नाम था सनी डेज, और ये किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? सुनील गावस्कर जी के द्वारा ये किताब को लिखा गया था। ठीक, ये सवाल मैंने आपको पढ़ाया था आज दोपहर 3 बजे एप्लीकेशन पे कि सनी डेज किसके द्वारा लिखी गई किताब थी, तो सनी डेज किताब थी सुनील गावस्कर जी के द्वारा लिखी हुई। अगर बात करें इस सवाल की तो सवाल का जवाब रहेगा सौरभ गांगुली। सौरभ गांगुली जी के द्वारा एक लिखी गई किताब है, किताब का नाम है a century is not enough. Next question है, अगला सवाल है, world global recycling day was observed on in 2019। विश्व ग्लोबल रिसाइकलिंग डे किस दिन मनाया जाता है, कौन सी तारीख को? सवाल यहाँ पर यह है, 10 फरवरी, 18 मार्च, 2 जनवरी या फिर 16 फरवरी, किस दिन मनाया जाएगा ये वाला दिवस? जल्दी जवाब दीजिए भाई। सौरभ गांगुली, सौरभ गांगुली, बहुत बढ़िया। सवाल है कब मनाया जाएगा global recycling day? Global recycling दिवस किस दिन मनाया जाएगा सालाना? सवाल यह है, 10 फरवरी, 18 मार्च, 2 जनवरी या फिर 16 फरवरी। तो आप जवाब देंगे sir world global recycling day was observed on eighteen of March in 2019। 18 मार्च को मनाया गया। कब मनाया गया? 18 मार्च को 2019 में ग्लोबल रिसाइकलिंग डे मनाया गया, world global recycling day. Next question है, अगला सवाल है, सवाल है the term putt is used in the which sport. जो एक टर्म है पुट, वो निम्नलिखित में से किस खेलों में इस्तेमाल की जाती है? गोल्फ में, क्रिकेट में, टेबल टेनिस में या फुटबॉल में? ये जो टर्म है पुट नामक एक टर्म है, ये टर्म का इस्तेमाल किस खेल में किया जाएगा? गोल्फ में किया जाएगा, क्रिकेट में किया जाएगा, टेबल टेनिस में किया जाएगा या फिर फुटबॉल में किया जाएगा? चलिए जवाब दीजिए, ये पुट नामक जो टर्म है वो किस खेल में इस्तेमाल किया जाएगी? एक सवाल और पूछना चाहूंगा, सवाल है आइजनहावर ट्रॉफी का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? आइजनहावर ट्रॉफी का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? गोल्फ से है, क्रिकेट से है, टेबल टेनिस से, फुटबॉल से है। इसी में एक सवाल और जोड़ लीजिए, आइजनहावर ट्रॉफी का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है?
क्या रहेगा इस सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा गोल्फ। जो पुट टर्म है वो पुट टर्म का इस्तेमाल किस खेल में किया जाएगा? गोल्फ में किया जाएगा। और अगर बात करें आइजनहावर ट्रॉफी की, तो आइजनहावर ट्रॉफी का संबंध भी किससे रहेगा? गोल्फ से ही रहेगा। इंग्लैंड के बाद या शायद अमेरिका या यूएसए के बाद दुनिया में सबसे बड़ा गोल्फ का जो मैदान है वो कहाँ पर है? क्या कोई बता पाएगा? गोल्फ स्टेडियम दुनिया में सबसे बड़ा सेकंड नंबर पे कहाँ पर है? नेक्स्ट क्वेश्चन लगाऊंगा, आइजनहावर ट्रॉफी आपके सामने हो गया। Was not in only Sri Lanka, was not only Sri Lanka's first woman prime minister but also the first woman prime minister in the world. वो बोल रहा है वो ना केवल श्रीलंका की पहली महिला प्रधानमंत्री थी बल्कि विश्व की भी पहली महिला प्रधानमंत्री थी। तीन बार प्रधानमंत्री बनी है, जिनका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। बहुत बेसिक सवाल है, श्रीमावो बंदरनायका रहेगा सवाल का जवाब। तीन बार श्रीलंका की प्रधानमंत्री बनी है। ये सवाल हजारों बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। मतलब मान लीजिए जब से एग्जाम बनाए जा रहे हैं ना, तब से ही ये एग्जाम में आ रहा है सवाल। ठीक, सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा श्री मोवो बंदरनायका, ऑप्शन नंबर सी रहेगा इस सवाल का जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Mother Teresa the founder of Missionaries of Charities was born on. एक सवाल आपसे और पूछना चाहूंगा, क्रिश्चियन मिशनरीज जो थे वो भारत कब आए? क्रिश्चियन मिशनरीज जो थे वो भारत कब आए? क्या कोई जवाब दे पाएगा इस सवाल का? क्रिश्चियन जो मिशनरीज थे वो भारत कब आए? जल्दी से जवाब दीजिए भाई। क्या रहेगा सवाल का जवाब? और अगर इस सवाल के जवाब की बात करें, Mother Teresa the founder of Missionaries of Charities was born on. Mother Teresa ji का जन्म कब हुआ था? आपने अगर पढ़ा है इनके बारे में थोड़ा सा भी, तो मेरे ख्याल से इतिहास के पन्नों को अगर पलट के देखा जाए तो इनसे बेहतरीन मतलब पर्सनैलिटी के रूप में अगर देखा जाए जिन्होंने दुनिया के लिए बहुत बेहतरीन काम किया, तो ये महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण लोगों में आपको नजर आएंगे। सवाल का जवाब है 26 अगस्त 1910 को जन्म हुआ था मदर टेरेसा जी का। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, मदर टेरेसा का जी का जन्म कब हुआ था? 26 अगस्त 1910 को जन्म हुआ था मदर टेरेसा जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सवाल आपसे और पूछना चाहूंगा, मदर टेरेसा जी को नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? मदर टेरेसा जी को नोबेल पुरस्कार कब दिया गया और मदर टेरेसा जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया? दो सवाल हैं आपकी स्क्रीन पर। भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया, मतलब भारत रत्न इन्हें कब दिया गया और नोबेल प्राइज इन्हें कब दिया गया? जितना मुझे याद है 1979 में इनको मिलेगा नोबेल पुरस्कार और 1980s में मिलेगा इन्हें भारत रत्न। आसपास ही होगा, बिल्कुल एक्यूरेट होगा मेरे अकॉर्डिंग। एक बार आप लोग भी जल्दी से कमेंट करके जवाब जरूर देना। 1910 में सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ आपको इस क्लास का मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे wifistudy 2.0 वाले। ठीक, आप चिंता मत कीजिए राहुल जी, मैंने आपकी कमेंट देख ली एनडीए का बैच वाली, मैं ज़रूर कंफर्म करके आपको अपडेट कर दूंगा उसके बारे में, don't worry, आप परेशान मत होइए, मैंने आपकी कमेंट देख ली है, बिल्कुल बेफिक्र रहिए आप। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Who was the first female shooter from India to reach number one in the world ranking by the International Shooting Sports Federation in 2014? बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट करके ये बोलते हैं कि सर इतना पुराना सवाल क्यों पूछा जाएगा। 2019 के एग्जाम में 2014 का सवाल पूछा गया है। 2019 के एग्जाम में 2014 का सवाल पूछा गया है कि इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन द्वारा विश्व रैंकिंग में नंबर वन पर आने वाली, पहुँचने वाली पहली पहुँचने वाली भारतीय महिला महिला निशानेबाज कौन थी? अनीशा सैयद, हाँ, श्रेयसिया सिंह, अंजलि भागवत या फिर हीना सिंधु। तो आप समझ सकते हैं कि अगर इतना पुराना सवाल एग्जाम में पूछा जा रहा है तो आप बिल्कुल सेफ नहीं है। खुद को अगर आपने सेफ मान लिया कि मैं सेफ हूँ, नहीं पूछेगा मेरे एग्जाम में, मैंने तो छः महीने के current affairs पढ़ लिए हैं और तीन महीने की मैंने पढ़ ली है स्टैटिक gk, अब मुझे एग्जाम क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता। आपको रोक सकता है जी? एग्जाम क्रैक करने से आपको रोक सकता है कौन? ssc. आपको एक ही इंसान एग्जाम क्रैक करने से रोक सकता है, वो है ssc. सवाल का जवाब है हीना सिंधु, और हीना सिंधु को 2014 में दिया गया था अर्जुन पुरस्कार। 2014 में इन्हें अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। ये स्टैटिक gk है भाई, स्टैटिक gk 100 साल पुरानी पूछ जाएगा वो कि बैटरी का आविष्कार करने वाला कौन था, हमें क्या लेना देना है बैटरी के आविष्कार से, मगर एग्जाम में पूछ जाएगा, आपको टिक करना पड़ेगा। सवाल का जवाब है 2014 में हीना सिंधु को सम्मानित किया गया अर्जुन पुरस्कार से और भारत की महिला शूटर जो शूटिंग में, इंटरनेशनल शूटिंग में नंबर वन स्थान इन्होंने हासिल किया था। इसके अलावा तीरंदाजी में दीपिका कुमारी जी ने नंबर वन स्थान हासिल किया है, ध्यान रखना अभी ये current affairs की न्यूज़ है। दीपिका कुमारी जी ने तीरंदाजी में नंबर वन प्रथम स्थान हासिल कर लिया है, फर्स्ट नंबर पर आ गई हैं दीपिका कुमारी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Which tribe of Pakistan performs a traditional dance from called Waziri dance? वो बोल रहा है पाकिस्तान की जो ट्राइबल डांस है ना, वो परफॉर्म की जाती है वहाँ के लोगों, लोकल लोगों के द्वारा। उस डांस का नाम है वजीरी डांस। सवाल ये है कहाँ पर परफॉर्म की जाती है, सिंधु, बलूच, बरुइस में या फिर पुश्तून? वॉज कॉल्ड पाकिस्तान की कौन सी ट्राइब्स है, ये सवाल है। पाकिस्तान की वो कौन सी जनजाति है, कौन सी ट्राइब है जो डांस परफॉर्म करती है वजीरी डांस। चलिए, वजीरी डांस जो परफॉर्म की करती है वो पाकिस्तान की कौन सी ट्राइब है, सवाल यहाँ पर ये है। तीन गोल्ड मेडल उन्होंने जीते, ये मैंने पढ़ा रखा है आपको। पेरिस में वर्ल्ड कप हुआ तीरंदाजी वाला, ये सभी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी ही पढ़ा कर बैठा हूँ, ठीक। चलिए क्लास को लाइक और शेयर कर दिया करो। देखो हवा में नहीं निकलते ऐसे क्वेश्चंस, आप समझिए। मैंने दिन में चालीस क्वेश्चन करवाए एक बजे, बिल्कुल ही इतने कॉन्सेप्चुअल, मतलब हेरिटेज साइट करवा दी, स्पोर्ट्स कैटेगरी करवा दी। उसके बाद मैंने दिन में तीन बजे दोबारा से दो टॉपिक्स करवाए, बिल्कुल अनोखे टॉपिक जिनके बारे में सुना ही नहीं। तीन बजे कराए एप्लीकेशन पे, अब ये टॉपिक करवा रहा हूँ तो क्वेश्चन ऐसे नहीं। इसके अलावा मैं भाई थ्योरी भी पढ़ाऊंगा, थ्योरी रात को नौ बजे आके पढ़ के देख लेना एक बार, तो तुम्हें समझ आ जाएगा मेरी थ्योरी का लेवल क्या रहने वाला है polity में।
पेड बैच में भी तुम्हें नहीं मिलेगा ऐसे जैसे मैं फ्री में तुम्हें करवा दूंगा। सवाल का जवाब क्या रहेगा? अगर इस सवाल के जवाब की बात करें तो पश्तून रहेगा। जो वहाँ की पश्तून ट्राइब्स हैं, पश्तून जनजाति हैं, वो एक डांस फॉर्म परफॉर्म करती हैं, जिस डांस फॉर्म का नाम क्या है? वजीरी डांस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Which world leader is awarded the Saint Andrew, the highest order of Russian Federation in year of the 2019? वर्ष 2019 में रूसी संघ के सर्वोच्च आदेश सेंट एंड्रयू से किस देश के नेता को सम्मानित किया गया? डोनाल्ड ट्रंप जी को, एंजेला मार्कल जी को, नरेंद्र मोदी को या फिर एमेनुअल मैक्रॉन साहब को? निम्नलिखित में से किसे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया? चलिए, और अगर सवालों का लेवल सही मायने में लग रहा है कि नहीं भाई ऑसम है, तो प्लीज़ क्लास को लाइक और शेयर करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा। क्या रहेगा सवाल का जवाब? बेसिक सा सवाल है, मेरे हिसाब से आप इजीली दे देंगे। नरेंद्र मोदी जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था सन 2019 में, 2019 में मोदी जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। एमेनुअल मैक्रॉन नहीं, एमेनुअल मैक्रॉन नहीं, वो दिया गया था चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड, जो मोदी जी को दिया गया था, एमेनुअल मैक्रॉन दोनों को ही दिया गया था। ठीक, अगला सवाल है, the maximum strength of the Bangladesh parliament. जो बांग्लादेश की पार्लियामेंट है उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ जो पार्लियामेंट्री वहाँ पे बैठेंगे, जो वहाँ पे लोग बैठेंगे काम करने वाले, उनकी संख्या कितनी है? जैसे भारत की संख्या की अगर बात की जाए, जिक्र किया जाए, तो आप जानते होंगे सिंस 1971, 1971, या फिर आपको गिनना पड़ेगा साल 2001। वैसे 2002 दिखाएगा क्योंकि डीलिमिटेशन जो डीलिमिटेशन के द्वारा जो फैसला लिया गया वो साल 2002 से इंप्लीमेंट करवाया जाएगा। परिसीमन आयोग जिसकी स्थापना की गई 1951 में। वैसे हर 10 साल में परिसीमन का काम होता है, डिलिमिटेशन का काम होता है, परिसीमन करके देखना, मगर परिसीमन किया नहीं गया, इवन मेरे ख्याल से 2 या 4 बार ही किया गया है। तो ध्यान रखना 1971 से सीटों की संख्या निर्धारित कर दी गई। तो सीटों की संख्या अभी कितनी है आप सभी लोग जानते होंगे, 543 प्लस 2 प्लस 5 थी। ये तो हो गई भाई साहब जो लोकसभा के मेंबर्स हैं जो चुनकर आएंगे, ये 2 मेंबर्स वो हैं जो नॉमिनेट थे, ये भारत की बता रहा हूँ मैं, नॉमिनेट थे, और ये 5 हो जाएंगे पाक अधिकृत कश्मीर वाले। अब इन 2 को तो हटा दिया गया है, तो अभी आप कंसीडर कर लीजिए 543 और साथ में 5 को एक्सेप्शन रख लीजिए पाक अधिकृत वाले क्षेत्र के लिए। अब 543 भारत की सीमा है, अगर अधिकतम सीमा पूछ जाए तो डिपेंड करेगा उसने ऑप्शन में दिया क्या है, ठीक। और यहाँ 5 नहीं, यहाँ आपको 7 करना पड़ेगा, 7, ठीक। यहाँ 5 नहीं, यहाँ आपको 7 करना पड़ेगा, 7 करना पड़ेगा, क्योंकि पहले हुआ करती थी 552, 552, उसमें से 2 हमने माइनस कर दिया। अब यहाँ 543 प्लस 7 बच जाएगा, तो 7 सीट्स कहाँ रह जाएंगी? 7 सीट्स रह जाएंगी पाक अधिकृत वाले क्षेत्र में, पीओके वाले क्षेत्र में। मगर वो पूछ रहा है कि बांग्लादेश में सीटों की संख्या कितनी है मैक्सिमम। ध्यान से देखिए भाई, इंडिया वाला तो पूछ ही नहीं रहा, सवाल है बांग्लादेश में maximum strength of the Bangladeshi parliament. सवाल का जवाब है 350, फिफ्टी। अब जो विद्यार्थी तुक्का मारने वाला है वो तुक्का पता है कैसे मारेगा? कह रहा भारत में पाँच सौ तरतालीस है, कह रहा यहाँ एक ही में तीन नजर आ रहा है, ऐसे है तुक्का मारने वाले विद्यार्थी। कह रहा भारत में तरतालीस है, फाइव फोर थ्री है, हमें पता है पाँच सौ तरतालीस बैठे हुए हैं, पाँच सौ तरतालीस हैं और यहाँ पे तीन है। कह रहा अच्छा ये था उसका कॉन्सेप्ट फंसाने का। कह रहा ये रहा जवाब, ऑप्शन नंबर बी है, मगर नहीं, बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब है तीन सौ पचास, थ्री फिफ्टी, ठीक। आउट ऑफ थ्री फिफ्टी पचास सीटों को रिजर्व रखा गया है महिलाओं के लिए, फीमेल्स के लिए पचास सीटों को आरक्षित भी रखा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल है, Janku is a unique cultural custom followed in as a celebration of life. Janku जीवन के उत्सव के रूप में पालन की जाने वाली एक अनूठी सांस्कृतिक प्रथा है। बताइए कौन सा देश ये परफॉर्म करता है अनूठी प्रथा? नेपाल, भूटान, पाकिस्तान या श्रीलंका? भारत तो है ही नहीं उसमें, ठीक। सर ये दो सीट खत्म क्यों की गई? देखिए एक आरक्षण दिया गया था, आपने पढ़ा होगा एंग्लो इंडियन के बारे में, एंग्लो भारतीयों के बारे में। तो उस एंग्लो इंडियन का जो रिजर्वेशन है ना, उसे हर दस साल में रिन्यू करना होता था, तो इस बार उसे रिन्यू किया नहीं गया और उसे समाप्त कर दिया गया, ठीक। अब समाप्त करने के पीछे क्या रीज़न है, बस आप कुछ मत कीजिए। यहीं पर wifistudy 2.0 पर मेरी एक वीडियो पड़ी हुई है एंग्लो इंडियन वाली, दस मिनट की वीडियो पड़ी हुई है जी, हाँ मेरे ख्याल से साढ़े सात आठ मिनट की वीडियो पड़ी हुई है एंग्लो इंडियंस के संदर्भ में। उस पर लगभग चार पाँच, पाँच नहीं शायद छः हज़ार के आसपास व्यूज़ आपको मिल जाएंगे। साढ़े छः सात मिनट की वीडियो आप पूरी देख लेना, काम चल जाएगा। इस सवाल का जवाब क्या है? नेपाल, भूटान, पाकिस्तान या फिर श्रीलंका? चलिए, और सवाल कैसा लगा? जोर का झटका, मतलब बहुत ज़बरदस्त लगा या नहीं लगा? अच्छा खासा सवाल है भाई। सवाल का जवाब है नेपाल। भारत तो पूछ ही नहीं रहा एग्जाम में, सवाल पूछ रहा है भारत से लगी हुई सीमाओं के संदर्भ में। सवाल का जवाब रहेगा नेपाल, ठीक है। Janku is the birth money of ritual practice of Newar community. कौन सी कम्युनिटी परफॉर्म करेगी ये? तो नेपाल में मौजूद नेवर कम्युनिटी के द्वारा परफॉर्म किया जाने वाली ये प्रथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। How many provinces in the country of Nepal divided into? Nepal जो है वो कितने प्रोविंसेस में बटा हुआ है? नेपाल जो है, जैसे भारत की अगर बात की जाए, भारत में कितने राज्य हैं, तो आप बोलोगे सर हमें तो पता नहीं, हम तो गिन ही नहीं पाए भारत में कितने राज्य हैं। जैसे भारत में अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्रीय शासित प्रदेश हैं, उसी प्रकार से सवाल पूछा जा रहा है कि भाई नेपाल में कितने प्रोविंसेस मौजूद हैं, जवाब दीजिए। How many provinces divide in Nepal? Nepal में कितने प्रोविंसेस मौजूद हैं? पाँच, सात, छः या चार? क्या रहेगा सवाल का जवाब? जल्दी जवाब देने की कोशिश कीजिए फटाफट से। कितने प्रोविंसेस में बटा हुआ है नेपाल? नेपाल कितने प्रोविंसेस में डिवाइड है? सवाल का जवाब रहेगा सात प्रोविंसेस में बटा हुआ है, सेवन प्रोविंसेस में बटा हुआ है नेपाल। क्लियर? कितने प्रो-, पांच वाले सभी गलत हो भाई। कितने प्रोविंसेस में बटा हुआ है? सात प्रोविंसेस में बटा हुआ है नेपाल। ध्यान रखना, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। जनकपुर हो जाएगा, हाँ, हातू दौड़ा हो जाएगा, पोखारा, बुतवाल, वीरेंद्र नगर हो जाएगा और गोदावरी करके हो जाएगा एक, ठीक। तो सात हो जाएंगे, सेवन बताएंगे, ध्यान रखना। ये सवाल एग्जाम में पूछा गया और मे बी रिपीट होने के भी पूरे चांसेस रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, Who was the first Indian to receive the Ramon Magsaysay Award for his contribution to community leadership?
सामुदायिक नेतृत्व में उनके योगदान के लिए रैमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? बहुत बेसिक सवाल है, मेरे ख्याल से एक सेकंड भी नहीं लगेगा जवाब देने में। आचार्य विनोबा भावे, अरविंद केजरीवाल, वर्गीस कुरियन या फिर बाबा आमटे। किसको दिया गया था सबसे पहले पुरस्कार? 1958 में रैमन मैग्सेसे पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो आचार्य विनोबा भावे को दिया गया था 1958 में कौन सा पुरस्कार? रैमन मैग्सेसे पुरस्कार। बस कमेंट करके ये बता दीजिए कि ये रैमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है ना वो कौन सी सरकार देती है, मतलब कौन सी कंट्री ये रैमन मैग्सेसे पुरस्कार देती है, इससे सम्मानित करती है लोगों को। चलिए जब तक मैं नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दूंगा आपके लिए। 2019 में रवीश कुमार जी को दिया गया, ये आप जानते होंगे। 2019 में ये पुरस्कार दिया गया रवीश कुमार जी को, जिनकी एक किताब भी है, शायद फ्री वॉइस करके किताब है उनकी, वो किताब भी एग्जाम में पूछी गई है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, इसे जो रैमन मैग्सेसे पुरस्कार है उसे एशिया का नोबेल प्राइज भी बोला जाता है। Which of the following authors received by the Jnanpith Puraskar in 2018? 2018 में ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? अमिताभ घोष, किरण देसाई, अरुंधति रॉय या फिर विक्रम सेठ। आप जानते होंगे ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में, जो सबसे पहले शायद शंकर करूप को दिया गया था, शंकर करूप को ही दिया गया था, मैं श्योर हूँ। ज्ञानपीठ पुरस्कार लिटरेचर में दिया जाने वाला भारत का सर्वोच्च सम्मान है और ये 2018 में किसे दिया गया, सवाल यहाँ पर यह है। अमिताभ घोष, किरण देसाई, अरुंधति रॉय या फिर विक्रम सेठ जी। निम्नलिखित में इंडोनेशिया, अरे फिलीपींस नहीं मिलेगी क्या, इंडोनेशिया क्यों मिलेगी? क्या रहेगा सवाल का जवाब? अमिताभ घोष जी को यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और अगर बात करें ये सबसे पहले किसको दिया गया था, तो सबसे पहले ये दिया गया था एक मलयालम राइटर थे जिनका नाम था शंकरा कुरूप करके, शंकरा कुरूप करके उनका नाम था, जिन्हें ये पुरस्कार सबसे पहले दिया गया था। किस भाषा के राइटर थे? तो मलयालम पोएट थे, उनको दिया गया था, मलयालम राइटर थे सबसे पहले जिन्हें दिया गया था ये वाला पुरस्कार। ये सवाल भी एग्जाम में पूछा गया है, मलयालम राइटर थे। एक सवाल आपसे और पूछना चाहूंगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला, मतलब पहली महिला कौन सी है? ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली फर्स्ट फीमेल कौन सी है? मैंने ये भी आपको पढ़ा रखा है। ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली फर्स्ट फीमेल का नाम क्या है, पहली महिला का नाम क्या है? अभी 2018 वाला आपने देख लिया, इसके अलावा पहले आपने देख लिया, फर्स्ट फीमेल और बता दीजिए, ये सवाल एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट बन सकता है। ठीक, चलिए जी, रोहित सिंह जी बहुत बहुत स्वागत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Marfati songs are the traditional folk song, जो मरफाती के गीत हैं, पारंपरिक लोक गीत हैं, वो बोल रहा है किस देश के हैं? बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल या फिर पाकिस्तान। आप जानते होंगे अफगानिस्तान का जो एक तिहाई भाग है, वन थर्ड पार्ट पे तालिबान कब्जा कर चुका है और हो सकता है आने वाले समय में बहुत ही जल्द वहां पे पूर्णतः कब्जा कर लिया जाए तालिबानीज के द्वारा। चलिए, जो ये मरफाती सॉन्ग है ये किस देश में परफॉर्म किए जाते हैं? अनुप अनुप अन्नपूर्णा देवी, आशापूर्णा देवी आप बता रहे हैं, आशापूर्णा देवी, ठीक, बहुत बढ़िया, यही मिलेगा। अरुंधति रॉय नहीं मिलेगा, आशापूर्णा देवी बता रहे हैं। विद्यार्थी का नाम है अमित भारती जी, बहुत अच्छे अमित भारती जी, बहुत सी बताया आपने। आशापूर्णा देवी ही मिलेंगी, नाइनटीन सिक्सटीज़ के आसपास मिलेंगी, 1960 के आसपास। क्या रहेगा सवाल का जवाब?
चलिए, हाँ, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल या फिर पाकिस्तान, कौन सा मरफाती जो सॉन्ग है, ट्रेडिशनल फोक सॉन्ग है, ये कहाँ पर गाते हुए आपको नजर आएंगे लोग? सवाल ये है, क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा बांग्लादेश। ठीक, सवाल का जवाब क्या रहेगा? बांग्लादेश। भाई बच्चा बहुत बढ़ के बैठा है, कह रहा करेंसी क्या है बांग्लादेश की? टका करेंसी है। और बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका राजधानी है। भारत के साथ सबसे लंबा बॉर्डर, मतलब जो सीमा वाला बॉर्डर है, ज़मीन वाला बॉर्डर है, सबसे लंबा बॉर्डर शेयर कर रहा है बांग्लादेश। कितना? 409.6 स्क्वायर किलोमीटर। लिख देता हूँ भाई साहब, four zero nine nine six point one square kilometre जितना लंबा बॉर्डर शेयर कर रहा है भारत बांग्ला बांग्लादेश के साथ। अगर बात करें ज़मीनी बॉर्डर के बारे में, अगर बात करें अपना समुद्री बॉर्डर, तो वो श्रीलंका शेयर करेगा, ध्यान रखना। ये सवाल अब नहीं पूछे जाते एग्जाम में, अब इस प्रकार के सवाल आते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। The term cherry picking is used in which sport? जो चेरी पिकिंग शब्द का प्रयोग किया जाता है वो किस खेल में किया जाता है? और एक चीज़ और याद रखना, अगर आप पढ़ना चाहते हैं थ्योरी, अगर आपको लगता है कि केवल क्वेश्चनों से काम नहीं चलेगा, जो कि नहीं चलेगा, थ्योरी आपको पढ़नी पड़ेगी, तो थ्योरी की क्लास इसके जस्ट बाद नौ बजे से होगी, polity वाली, भारतीय राज्य व्यवस्था वाली, जिसमें मैं historical development of Indian constitution के बारे में, मतलब जो history है ना कॉन्स्टिट्यूशन की, उसके बारे में बताऊंगा, हिस्टोरिकल डेवलपमेंट के बारे में पढ़ाऊंगा। आज मैं पढ़ाऊंगा प्लासी का युद्ध, प्लासी के युद्ध में क्या हुआ, प्लासी के युद्ध के बाद क्या इनिशिएटिव लिया गया लॉर्ड क्लाइव के द्वारा, क्या बोला गया लॉर्ड क्लाइव के द्वारा, किसे बनाया गया बंगाल का नवाब, क्यों बनाया गया और क्यों उसे बनाया गया, और क्यों वो अपना इक्यासी प्रतिशत जो उसके पास जो रेवेन्यू जनरेट होता था वो इक्यासी प्रतिशत भी उसको देना पड़ता था अंग्रेजों को, ऐसा क्यों। इन सभी चीज़ों के बाद आगे बढ़ते चलेंगे और हम पढ़ेंगे द्वैध शासन के बारे में, डायआर्की के बारे में, और डायआर्की को कैसे डिवाइड करना होता था वो समझाऊंगा, और कैसे सात साल डायआर्की चला और कैसे पूरा का पूरा बंगाल को लूट लिया गया सात साल में, जिसे मतलब सबसे अमीर राज्यों में गिना जाता था उसे अब गरीब राज्यों में गिना जाने लगा केवल सात सालों में। सत्रह सौ पैंसठ से लेकर सत्रह सौ बहत्तर में इतना बुरा हाल हो गया कि बंगाल एक गरीब राज्य में गिना जाने लगा। और उसी को मतलब वो जो पीरियड है ना, वो जो पीरियड है सत्रह सौ पैंसठ से लेकर सत्रह सौ बहत्तर का जो पीरियड है उसे ही बोला जाता है लूट, ठीक है ना, लूट का दौर कहेंगे उसे, ब्रिटेन के द्वारा लूट का दौर कहा जाएगा। जो ठीक शब्द रहेंगे वो मैं आपको समझा दूंगा नौ बजे वाली क्लास में, जो आपको मिलेगी मेरे चैनल प्लेइंग विद, जो आपको मिलेगी मेरे चैनल प्लेइंग विद gk पे। ठीक, सवाल का जवाब क्या रहेगा इसमें से? क्रिकेट, स्विमिंग, बास्केटबॉल या फिर टेबल टेनिस। बस आपको पढ़ने आना पड़ेगा भाई साहब, पढ़ाने के लिए तो हम तैयार हैं। सवाल का जवाब रहेगा बास्केटबॉल। क्लियर।
सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा बास्केटबॉल मीर, मीर जाफर ने धोखा दे दिया। एक और मिलेगा जी, मीर जाफर के साथ साथ एक और मिलेगा। मीर जाफर तो सेनापति था, एक मंत्री भी मिलेगा। पहले मीर जाफर को बनाया जाएगा वहाँ का नवाब, उसके बाद उसको भी हटा दिया जाएगा, फिर किसी और को बनाया जाएगा। पूरी की पूरी कहानी जानने के लिए आप आइए 9 बजे मेरे चैनल प्लेइंग विद gk पे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Identify the foreigner who has been conferred the second highest civilian award in India, Padma Vibhushan for exceptional and distinguished service in 2019। वो बोल रहा है उस भारतीय, उस, अ, विदेशी की पहचान कीजिए जिसने 2019 में असाधारण और विशिष्ट सेवाओं के लिए भारत के द्वारा सर्वोच्च, दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। अ, इस्माइल उमार गुल्हा, जॉन चैम्बर्स, प्रवीण गो-, प्रवीण गोवर्धन या फिर कादर खान। क्या रहेगा सवाल का जवाब? जवाब दीजिए भाई। और कैसा लगा सवाल, बढ़िया है या नहीं है? चलिए, क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा इस्माइल उमर गुलेहा। सवाल का जवाब रहेगा इस्माइल उमर गुलेहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल है, name the national bird of Bhutan. Bhutan के राष्ट्रीय पक्षी का नाम बताइए। आप पढ़ के बैठे थे मोर, और वहां भाई साहब आ गए चोर। समझ गए, समझ रहे होगे भाई साहब बात को मेरी कि आप तो मोर पढ़ के गए थे कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है सिंस 1963, उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी नाइन से भी था, मगर 1963 में बस घोषित कर दिया गया प्रॉपर तरीके से, ठीक है, कानूनी तरीके से घोषित कर दिया गया। वो सवाल पूछ गया एग्जाम में कि बताइए भूटान का नेशनल बर्ड कौन सा है। अब वहाँ पेपर में हो गई दिक्कत कि अब भूटान का नेशनल बर्ड क्या लगाए, और विद्यार्थी इतना समझदार है, विद्यार्थी ऐसे कैलकुलेट कर रहा है, कह रहा अच्छा ये वाला दिमाग लगाया बच्चे ने, कह रहा बर्ड की बात कर रहा है, कह रहा क्यों ना भूटान इक्वल्स टू इंडिया कर लें, कह रहा सीमा तो लगी रही है, कह रहा बाउंड्री तो शेयर कर ही रहा है, क्या पता पक्षी भी शेयर कर रहा हो, क्या पता हमें धोखा देने की कोशिश यहाँ पे की जा रही हो एग्जामिनर के द्वारा, क्योंकि यही उसको पूरा का पूरा उसके माइंड में कहीं ना कहीं ये बैठा हुआ है दिमाग में कि मुझे मेरे साथ चलाकी करेगा एग्जामिनर, वो, वो चलाकी कराएगा पेपर में, कह रहा ये लो, कह रहा हम भी बहुत समझदार हैं, मोर लगाएंगे, मोर लगा के आ जाएगा, और भाई साहब मोर के लगाते ही नंबर कट जाएगा। सवाल का जवाब है रैवन। ठीक, सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा रैवन। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। ठीक, ऑप्शन नंबर ए है सवाल का जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, in India 24 January is observed as which one of the following days. 24 जनवरी को क्या मनाया जाएगा? इसको 24 जनवरी को ना एग्जाम में 26 जनवरी मत पढ़ लेना, कहीं वो यहाँ पे रिपब-, रिपब्लिक डे जरूर देगा इसमें ऑप्शन में, और तुम्हें 24 जनवरी वहाँ 26 जनवरी ही नजर आने वाला है। कह रहा हमारे साथ मजाक हुआ था, 26 जनवरी है, टिक करके तुम आगे बढ़ जाओगे। ध्यान से पढ़ना प्लीज। 24 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? Farmers day, girl child day, national agriculture day या फिर नेशनल डे ऑफ एल्डरली।
एग्जाम बहुत दिमाग से कैलकुलेट करके देना होता है, ये नहीं होता कि तुक्का भेड़ने में लगे हो एग्जाम में, कह रहे हमसे कौन जीत पाएगा दुनिया में, हम तो बहादुर हैं। भाई साहब बहादुर आपके जैसे बहुत आते हैं वहाँ पेपर देने के लिए, ठीक। सवाल का जवाब क्या है? सवाल का जवाब है मनाया जाएगा नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, और कब से मनाया जा रहा है? सिंस 2008, 2018 से मनाया, 2008 से मनाया जा रहा है, ठीक। कब से शुरू किया गया था तो आप जवाब देंगे ये फर्स्ट इनिशिएटिव लिया गया था सन 2008 में, 2008 में। अच्छा क्वेश्चन है, ये सवाल एग्जाम में पहले भी पूछा गया और दोबारा पूछे जाने के भी चांसेस रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है, who among the following wrote the book a history of the Sikhs? History of the Sikhs नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन है खुशवंत सिंह, अमृत, अमृता प्रीतम के द्वारा, भाई वीर सिंह के द्वारा, या फिर गुरबचन सिंह तालिब के द्वारा। निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक किताब लिखी गई है? सवाल आपकी स्क्रीन पर है, जवाब देने की कोशिश कीजिए। क्या रहेगा उनका नाम? खुशवंत सिंह, अमृता प्रीतम, भाई वीर सिंह या फिर गुरबचन सिंह तालिब, किसके द्वारा लिखी गई किताब है? सवाल का जवाब रहेगा option number A, Khushwant Singh ji के द्वारा लिखी गई किताब है। किताब का नाम है a history of the Sikhs. Next question है, अगला सवाल है स्क्रीन पर, विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध इंडियन प्लेयर एसोसिएटेड विद, बहुत बेसिक सवाल है, जवाब दे दीजिए। विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? बॉक्सिंग से है, क्रिकेट से है, फुटबॉल से है या फिर राइफल शूटिंग से रहेगा? चलिए क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दिया करो भाई। और इसके बाद मैंने बता दिया है जस्ट 9 बजे से क्लास शुरू होनी है, मतलब 9 मिनट बाद। क्या रहेगा सवाल का जवाब? प्लेइंग विद जी के चैनल पे polity अगर पढ़नी है, थ्योरी से पढ़नी है तो जुड़ जाइए, बाकी आप खुद जिम्मेदार है वरना पेपर में। क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा क्रिकेट, ठीक। बहुत बेसिक सवाल है, बहुत ही बेसिक सवाल है। विजय हजारे जी का संबंध क्रिकेट से रहेगा। इन्होंने 14 मैच खेले थे 1951 से लेकर 1953 तक। He was the first Indian batsman to score triple century in the first class cricket. ये पहले भारतीय खिलाड़ी थे जिन्होंने ट्रिपल सेंचुरी मारी, triple century in first class cricket. Next question है, whose speeches and writings are included in the book of India My Dreams? India of My Dreams पुस्तक में किसके भाषण और लेखन शामिल हैं? महात्मा गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। निम्नलिखित में से किसकी भाषण? प्लासी वाली क्लास कब है? आज है जी, प्लासी वाली क्लास आज है रात को 9 बजे। किसके भाषण शामिल हैं? सवाल का जवाब रहेगा महात्मा गांधी जी का। जल्दी दे देता हूँ क्योंकि दूसरी क्लास का टाइम भी हो रहा है मेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर, Kazi Nazrul Islam is the national poet of. Kazi Nazrul Islam जो है वो किस देश के एक नेशनल पोएट हैं? काजी नजरुल इस्लाम किस देश के नेशनल पोएट हैं? ऑप्शन है स्क्रीन पर बांग्लादेश, इंडोनेशिया, पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान। इनकी डेथ हुई थी 26 अगस्त 1976 को। सवाल का जवाब रहेगा बांग्लादेश।
काजी नजरुल इस्लाम किस देश के नेशनल पोएट हैं? सवाल का जवाब है बांग्लादेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, who among the following was the first chief minister of Kerala? Kerala के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? Who among the following was the first chief minister of Kerala? क्या रहेगा सवाल का जवाब? ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर, आर शंकर, सी अच्युता मेनन या फिर पतोम ई तनुई या फिर ई एम एस नंबूद्रिपद। सवाल का जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर डी। टिक कर दीजिए और आगे बढ़ जाइए। अभी अभी मौजूदा कौन है? अभी मौजूदा आपको मिलेंगे एम के स्टेलिन। मौजूदा अभी आपको मिलेंगे तमिलनाडु के CM M K Stalin. Next question है, अगला सवाल है, who among the following was the first president of the Republic of China? Republic of China के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? पहले प्रेसिडेंट कौन थे? पहले राष्ट्रपति कौन थे? रिपब्लिक ऑफ चाइना पार्टी को 100 साल हो गए, आपने देखा होगा अभी हाल ही में। तो ये सवाल आप खुद समझ सकते हो कितना इंपॉर्टेंट रहेगा। कौन थे, क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा युवान शिखई। युवान शिखई कौन थे? युवाई शिखन चीन गणराज्य के पहले राष्ट्रपति थे। और चीन गणराज्य कब बनता हुआ दिखाएगा? 2 अक्टूबर 1949 को दिखाएगा शायद, ठीक है। इंडिपेंडेंस डे मनाता है मेरे ख्याल से 2 अक्टूबर को अपना ही है, 2 या 1 अक्टूबर को, थोड़ा सा एक बार देख लेना, 2 या 1 अक्टूबर, मैं श्योर हूँ 100%, ठीक है, 1949 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, who discover the first vaccine of small pox? Small pox की पहली वैक्सीन डिस्कवर करने वाले का नाम क्या है? Who discovered the first vaccine of small pox? चलिए, First vaccine of small pox को डिस्कवर वाले का नाम क्या है? एडवर्ड जेनर के द्वारा first vaccine of small pox को डिस्कवर किया गया था। He Jenner was named by the BBC list in hundred great Britains in 2002। मगर उतना आपको जानने की जरूरत नहीं है, मेरे हिसाब से इतने से आपका काम चल जाएगा, ठीक। चलिए, क्लास अगर अच्छी लगे तो भाई साहब लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना क्लास को, और जो भी नया जुड़ा है चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और अभी इसके जस्ट बाद 9 बजे से क्लास है प्लेइंग विद gk चैनल पे। थ्योरी पढ़ना चाहते हो तो आ जाओ भाई, और मैं पहले ही बोल रहा हूँ थ्योरी पढ़ाऊंगा। थ्योरी पढ़ाने का एक नया अलग ढंग होता है, मतलब थ्योरी पढ़ाई जाती है तमीज़ से। जैसे मान लीजिए मैं थ्योरी कैसे पढ़ाऊंगा, सुन लीजिए थोड़ा सा, एक सेकंड के लिए, एक सेकंड आपको लगेगा। जैसे मान लीजिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ कि 1773, 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट भारत लाया गया। रेगुलेटिंग एक्ट जब भारत लाया गया उस समय वहाँ के प्रधानमंत्री कौन थे, रेगुलेटिंग एक्ट में क्या-क्या चीज़ें थी। 1774 में कैलकाटा में सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट बनाया गया और सुप्रीम कोर्ट में एलिजे एम्फी को बनाया गया चीफ जस्टिस। चीफ जस्टिस के साथ साथ बाकी 3 लोग कौन थे उनके बारे में हम समझेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या किया वैरन हेस्टिंग ने, क्या किया वैरन हेस्टिंग को बनाया जाएगा गवर्नर जनरल। पहले वो गवर्नर थे, फिर गवर्नर जनरल बनाया जाएगा रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से। तो इस प्रकार से बहुत धीरे शालीनता से आपको मैं पढ़ाऊंगा, धीरे धीरे। ये नहीं है मैं आया और ले ये रे भाई साहब बन गया गवर्नर जनरल, ये बन गया वो बन गया, उससे नहीं हो पाएगा। तो थ्योरी पढ़नी है तो आ जाइए प्लेइंग विद gk चैनल पे, शांति से थ्योरी पढ़ाऊंगा तमीज़ से। अगर आप पढ़ना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, एक पैसा कुछ नहीं देना वहाँ पे, मेरा चैनल है। 20-25 वीडियो पढ़ी है history वाली, आज से polity की थ्योरी शुरू हो रही है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you so much, bye bye, take care.